दोस्तों, स्वागत है आपका Insight knowledge की एक और नई वीडियो में। भारत के Stock Market और भारत के फॉरेक्स रिज़र्व को लेकर काफी इंटरेस्टिंग खबरें सामने आ रही है और दोनों चीजों ने अपने पिछले सभी रिकॉर्ड को तोड़ डाला है। जी हां दोस्तों, चाहे भारत का फॉरेक्स रिज़र्व हो या फिर भारत का Stock Market, इसने इतिहास की सबसे ऊंची छलांग लगा दी है। इसी के ऊपर आज की ये डिटेल वीडियो होने वाली है, इसीलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। पहले बात करते हैं शेयर मार्केट की, जिसने एक नया माइलस्टोन को छू लिया है। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज पर लिस्टेड स्टॉक की मार्केट कैपिटलाइजेशन पांच ट्रिलियन डॉलर के पार हो चुकी है। ताजा आंकड़ों के अनुसार बीएसई पर लिस्टेड स्टॉक के मार्केट कैपिटलाइजेशन को देखें तो ये चार सौ चौदह दशमलव छह दो लाख डॉलर के पार हो चुका है। यानी कि दोस्तों, भारत का शेयर बाजार और उसका मार्केट कैपिटलाइजेशन पांच ट्रिलियन डॉलर को पार कर चुका है। आपको याद होगा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पांच ट्रिलियन डॉलर की जीडीपी की बात की थी। हालांकि ये जीडीपी तो नहीं है, लेकिन शेयर बाजार की मार्केट कैप जरूर है। कहीं ना कहीं भारत ने पांच ट्रिलियन डॉलर के आंकड़े को छू लिया है। इक्कीस मई को इसके ताजा आंकड़े जारी हुए थे, जिसमें बताया गया था कि मिड कैप और स्मॉल कैप स्टॉक में खरीदारी के चलते शेयर बाजार के मार्केट कैप की वैल्यू चार सौ चौदह दशमलव छह दो लाख करोड़ के पार हो चुकी है। डॉलर के टर्म में भारत ने पांच ट्रिलियन डॉलर के मार्केट कैप को पार कर दिया है। बड़ी बात तो यह है जिसको जानकर आप हैरान हो जाएंगे कि आज से छह महीने पहले भारत ने चार ट्रिलियन डॉलर के आंकड़े को पार किया था और छह महीने के भीतर ही यह आंकड़ा पांच ट्रिलियन डॉलर के पार हो गया है। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह ने संकेत भी दिए थे कि बाजार में तेजी देखी जाएगी और आखिरकार वही हुआ। अब आपको बताते हैं कि भारत अब दुनिया का पांचवा सबसे बड़ा शेयर बाजार बन गया है। अमेरिका नंबर एक पर है, जिसकी वैल्यू पचपन लाख करोड़ डॉलर है। लिस्ट पर दूसरे नंबर पर चीन है, इसके शेयर बाजार की मार्केट कैप नौ दशमलव चार लाख करोड़ डॉलर है। इसके अलावा जापान तीसरे नंबर पर है, इसके शेयर बाजार के मार्केट कैप छह दशमलव चार लाख करोड़ डॉलर है। चौथे नंबर पर हांगकांग है, जिसकी मार्केट कैप पांच दशमलव चार लाख करोड़ डॉलर है। दोस्तों, शेयर बाजार के एक्सपर्ट कहते हैं कि भारत साल दो हज़ार सत्ताईस तक दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था होगा। ऐसे में शेयर बाजार के मार्केट कैप का भी बढ़ना तय है। एक्सपर्ट का मानना है कि दो हज़ार तीस तक भारत के मार्केट कैपिटल की वैल्यू डबल हो जाएगी, यानी कि अगले छह सालों में दो हज़ार तीस तक भारत के शेयर बाजार की मार्केट कैप दस ट्रिलियन डॉलर को पार करने की उम्मीद जताई जा रही है। इसका बड़ा कारण यह है कि भारत इस वक्त दुनिया को अपनी ओर आकर्षित कर रहा है और भारत को इस वक्त कोई भी नजरअंदाज नहीं कर सकता। विदेशी निवेशक हो या फिर लगातार विदेशी लोगों द्वारा भारत में पैसा खर्च करना, इन सभी मामले में भारत काफी ज्यादा आगे चल रहा है। शेयर बाजार के मार्केट कैपिटलाइजेशन के सफर को देखें तो उनतीस मई दो हज़ार सात में भारतीय शेयर बाजार ने एक ट्रिलियन डॉलर के मार्केट कैप को टच किया था। इसके बाद दो ट्रिलियन डॉलर के आंकड़े को पार करने के लिए शेयर बाजार को दस साल लग गए। साल दो हज़ार सत्रह में मार्केट कैप दो ट्रिलियन डॉलर को पार हो गई थी। इसके बाद साल दो हज़ार में तीन ट्रिलियन डॉलर के मार्केट कैप को शेयर बाजार ने पार किया और साल 2023 नवंबर के महीने में भारत के शेयर बाजार की मार्केट कैप चार ट्रिलियन डॉलर थी। अब मात्र छह महीने में ही भारत ने एक ट्रिलियन डॉलर का बड़ा इजाफा करते हुए पांच ट्रिलियन डॉलर की मार्केट कैप कर ली है। वहीं इसी के साथ भारतीय विदेशी मुद्रा भंडार यानी कि भारत के फॉरेक्स रिजर्व में भी एक बड़ा रिकॉर्ड देखा जा रहा है। आरबीआई ने हाल ही में जानकारी दी है कि भारतीय फॉरेक्स रिजर्व दो दशमलव पांच छह अरब डॉलर से बढ़कर के अपने लाइफ टाइम हाई पीक पर चला गया है और अब कुल विदेशी मुद्रा भंडार भारत का छह सौ चौवालीस दशमलव एक पांच अरब डॉलर का है। आरबीआई की तरफ से जानकारी देते हुए बताया गया है कि भारत ने हाल ही में छह सौ अड़तालीस दशमलव पांच छह अरब डॉलर के विदेशी मुद्रा भंडार को टच किया था। हालांकि अभी भी इसमें ज्यादा गिरावट नहीं है क्योंकि ये छह सौ चौवालीस दशमलव एक पांच अरब डॉलर के पार पहुंच गया है। लेकिन आपको बता दें कि पिछले तीन हफ्तों में तो इसमें मामूली सी गिरावट देखी गई है और इसके बाद अब भारत ने इसमें उछाल हासिल कर ली है और आरबीआई ने ताजा आंकड़ा जारी किया है। वहीं आरबीआई ने यह बताया है कि फॉरेक्स रिजर्व का अहम हिस्सा विदेशी मुद्रा एसेट, जिसे हम फॉरेन करेंसी एसेट कहते हैं, वह भी एक दशमलव चार नौ अरब डॉलर बढ़कर के पांच सौ पैंसठ दशमलव छह पांच अरब डॉलर पर पहुंच गया है। इसमें यूरो, पाउंड, येन जैसी गैर अमेरिकी डॉलर की मुद्रा भी शामिल होती है। इसके अलावा दोस्तों भारत के आरबीआई की तरफ से बताया गया है कि गोल्ड रिजर्व में भी भारत की बढ़ोतरी हुई है और ये एक दशमलव जीरो सात अरब डॉलर से बढ़कर पचपन दशमलव नौ पांच अरब डॉलर पर पहुंच गया है। अक्टूबर साल 2021 में भारत के विदेशी मुद्रा भंडार ने सबसे अधिक बढ़ोतरी देखी थी और ये लाइफ टाइम हाई पीक पर पहुंच गया था। इसके बाद लगातार इसमें गिरावट देखी गई, लेकिन आरबीआई ने इसको बढ़ाने के लिए और साथ ही डॉलर और रुपए के दाम को भी बराबर करने के लिए लगातार डॉलर की खरीदारी की। इसके बाद विदेशी मुद्रा भंडार में बढ़ोतरी देखी गई और बताया जा रहा है कि पिछले तीन हफ्तों में लगातार इसमें गिरावट हुई थी, लेकिन अब बढ़ोतरी के बाद भारत का फॉरेक्स रिजर्व छह सौ चौवालीस दशमलव एक पांच अरब डॉलर पर पहुंच गया है। बहरहाल दोस्तों भारत के Stock Market और भारत के फॉरेक्स रिजर्व को लेकर आ रही नई अपडेट के ऊपर आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। फिर मिलेंगे ऐसी एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद। जय हिंद।